Hello friends, welcome to Vidhyakulam online classes. पिछली क्लास में हम लोगों ने जोड़ को देखा, भिन्न के जोड़ को, और आज की क्लास में हम लोग Bhinn ke bhag को देखेंगे। देखिए, बहुत आसान तरीके से मैं आपको बताऊंगा Bhinn ka bhag यानी जो फ्रैक्शन के डिवीज़न होते हैं उनको कैसे सॉल्व करते हैं। आपको सिंपली करना क्या होता है, जो अंक पहले लिखा है बस आप उसको ऐसे ही लिख लीजिए, आपको उसको ऐसे ही लिखा रहने देना होता है। जो भाग का चिन्ह होता है इसको आप गुणा का चिन्ह कर लीजिए और इस पाँच बटे छः को उल्टा करके पलट दीजिए, तो ये हो जाएगा छः बटे पाँच, ठीक है। और आप इसको अब सॉल्व कर लीजिए। काटना मैंने बता रखा है, जिसने नहीं देखा डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप देख सकते हैं। तो देखिए काटते कैसे हैं, देखिए पहले कोई भी अंक ले लीजिए, क्या ऊपर वाला पाँच नीचे नीचे के किसी भी अंक को काटेगा? तो आप कहेंगे बिल्कुल, पाँच एक कम पाँच और ये भी पाँच एक कम पाँच। क्या ये वाला अंक किसी को काटेगा, किसी से ही कटेगा? तो आप कहेंगे बिल्कुल, तीन एक कम तीन और तीन दूना छः, तो कितना आ गया, दो गुणा एक ऊपर कितना हो गया, दो हो गया, और नीचे कुछ नहीं बचा, नीचे वन इंटू वन क्या होगा, वन ही होगा। तो आंसर क्या आ गया आपका, दो। बहुत आसान तरीके से कर सकते हैं। देखिए गलती क्या होती है मैं अभी आपको बताने जा रहा हूँ। एक आप लोग बहुत बड़ी इसमें गलती करते हो डिवीज़न में, वो क्या है, अगर आपने नहीं सीखा तो आप हमेशा ही गलत करोगे। देखिए यहाँ पर जैसे ही क्वेश्चन है तो हमने क्या बोला, पहला वाला भिन्न जो है आप ऐसे ही लिख लीजिए, आपने लिख लिया। फिर मैंने कहा कि अगर भिन्न के फ्रैक्शंस हैं तो आपको करना क्या है, आपको ये भाग को हटा करके इसको गुणा का चिन्ह बनाना है और संख्या को पलट देना है। तो पाँच बटे छः लिखिए तो क्या करना है, छः बटे पाँच कर देना है। फिर वही आगे आ गया, फिर आपने कहा सर फिर भाग आ गया, तो फिर मैंने वही कहा, फिर आप इसको गुणा कर लीजिए और फिर इस अंक को पलट दीजिए, यानी दो बटे सात है तो इसको क्या कर देंगे, सात बटे दो कर देंगे। अब जो कट रहा है उसे काट लेंगे, जो नहीं कट रहा है उसे नहीं काटेंगे। तो देखिए क्या क्या कट रहा है, आप कहेंगे सर दो एक कम दो और दो तीन छः, तीन बार ही कट गया, कट गया। अब ये तीन से ये तीन भी कट जाएगा, कैसे कटेगा, तो देखिए तीन एक कम तीन और यहाँ से भी तीन एक कम तीन कट गया। वो नंबर से काटते हैं जो दोनों को काट दे। अब ऊपर क्या बचा, अब और भी देखिए कुछ कट रहा है तो आप कहेंगे बिल्कुल ये पाँच भी देखिए कट रहा है, पाँच एक कम पाँच और पाँच एक कम पाँच, तो ऊपर क्या बचा, सात एक एक, तो सात गुणा एक गुणा एक, तो ऊपर क्या आया सात, और नीचे एक गुणा एक गुणा एक तो क्या आया एक, तो नीचे एक लिखने से कोई मतलब नहीं, तो आंसर क्या आ गया, सात आ गया। I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गई। अच्छा, अब गलती क्या होती है मैं ये चीज़ आपको बता देता हूँ। गलती ये होती है कई लड़कों से कि पहले वो ये सॉल्व कर लेते हैं, पहले कहेंगे कि ये पाँच बटे तीन ऐसे लिखेंगे, इसको ऐसे ही रखेंगे और इसको पाँच बटे छः और गुणा सात बटे दो कर लेंगे, पहले तो ये कर लेंगे फिर, ठीक है। अब देखिए ज़रा यहाँ पर गलती क्या हो जाएगी, पहले ये जब जैसे ही इसको ऐसे करेंगे तो पाँच बटे तीन भागे और इसको सॉल्व करेंगे तो सात पना पैंतीस और बटे ये बारह हो जाएगा, और फिर इसको क्या करेंगे, फिर इसको गुणा करेंगे, गुणा करके और इसको फिर पलटेंगे, बारह बटे पैंतीस करेंगे तो ये आ जाएगा इस तरह से पाँच एक कम पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस, तीन चौको बारह, ये आ जाएगा चार बटे सात। देखिए पूरा आंसर ही गलत हो गया, यहाँ से सात आ रहा था, यहाँ से चार बटे सात। तो ये गलती आपको नहीं करनी है, आपको बिना दिमाग लगाए सीधे जहाँ भाग लगा है वहाँ कट्टम लगाना है, वहाँ गुणा का चिन्ह लगाना है और बस संख्याओं को पलटते जाना है, बिल्कुल भी दिमाग नहीं लगाना है उधर से इधर, इधर से उधर, ये सब गलत है, ठीक है। अब देखिए इसको आप लोग ट्राई करिए, फिर वही चीज़ बहुत आसान है, आपको करना क्या है, क्या बताया मैंने, आप जैसा लिखा है पहला अंक वैसा ही लिख लीजिए। रास्ते में जहाँ आपको भाग मिले, जहाँ पर आपको रास्ते में भाग मिलता है, आपको तुरंत क्या करना है, उसको गुणा बनाना है, उसको क्या कर लेना है, गुणा का चिन्ह बना लेना है। और जैसे ही जो संख्या आगे मिलती जाए उसको आप पलटते जाइए। चार बटे तीन हो गया, फिर आगे भाग मिला, फिर हमने गुणा बना लिया, फिर दो बटे तीन मिला, फिर हमने इसको तीन बटे दो बना लिया। अब जो कटेगा काट लेंगे। देखिए तीन से कटा, तीन एक कम तीन, तीन एक कम तीन, दो से भी कटेगा, दो एक कम दो, और ये कटा दो दूना चार। अभी देखिए छः और दो भी कटेगा, दो एक कम दो और दो तीन छः, जिसे काटना नहीं आता मैंने काटना बता रखा है। अब देखिए ऊपर क्या बचा, पाँच बचा, यहाँ एक है, यहाँ एक है, तो पाँच एक कम कितना हुआ, पाँच, और नीचे क्या बचा, तीन है केवल, और एक है तो तीन एक कम तीन, तो आंसर कितना आ गया, पाँच बटे तीन। ठीक है, ये समझ में आ गया आपको। सिंपली अब आप ये करके दिखाइए। अब देखिए यहाँ पर अगर आप लोगों को वो कॉन्सेप्ट नहीं पता है सिंपल सा, और आप अगर दिमाग लगाने चले गए और यहाँ से करने चले गए तो आपका आंसर डेफिनेटली ये गलत जाने वाला है और बहुत ही गलत जाने वाला है। सिंपल सा तरीका बिना दिमाग लगाए आपको कैसे करना है, पाँच बटे तीन लिखा है, भाग जहाँ जहाँ लगा है उसको आपको गुणा बनाना है और संख्याओं को पलट देना है। तीन बटे पाँच लिखा है तो उल्टा करके पाँच बटे तीन, फिर भाग का चिन्ह है, गुणा का चिन्ह कर देना है। दो बटे तीन को फिर पलटेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन बटे दो हो जाएगा। फिर भाग का चिन्ह है, फिर इसे हम गुणा का चिन्ह बना देंगे, तीन बटे दो लिखा है तो पलट देंगे तो क्या हो जाएगा, दो बटे तीन हो जाएगा। सिंपल सा आपको बस कैंसिल कर लेना है, जो जो कटे ऊपर नीचे उसे काट लेना है। देखिए इस नीचे वाले तीन से ही ऊपर वाला तीन कट जाएगा, चाहे इससे आप इसको काट लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इस दो से ये दो कट जाएगा, और कुछ कटेगा और कुछ नहीं कटेगा। देखिए पाँच और पाँच का गुणा ऊपर ऊपर का गुणा हो जाता है हमेशा पचम पच्चीस, और नीचे देखिए ऊपर ऊपर का गुणा, नीचे नीचे का गुणा, तीन नीचे बचा है, यहाँ भी तीन बचा है, तो तीन तरीका कितना हो गया, नौ। तो आंसर आपका कितना आ गया, पच्चीस बटे नौ। ठीक है, इस तरह से आपको क्वेश्चंस करने हैं। I hope आज का ये कॉन्सेप्ट जो था बहुत इंपॉर्टेंट था, ये आपको समझ में आ गया होगा। अब आप लोग कभी भी इस तरह से जो Bhinn ke bhag होते हैं उनको आसान तरीके से कर पाएंगे, और मुझे लगता है कि गलती अब आप लोग नहीं करेंगे। ठीक है, तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए और कॉन्सेप्ट को लेकर के। Okay, thanks for watching guys.